अन्यत्रा पाकजम नित्यम अनित्य अंचा नित्य गदम नित्यम अनित्य गदम पाकज और पाकज भेच से रूपादी चतुष्टए चारों माने गए हैं प्रिति में सदाही पाकज होता है और पर्मानों में उस फारा पकर टॉपादी बदलते नहीं है अपका नागता मतलब गया जो पाक शित स्पर्शादी का अपना गुण है रूप रस गंद स्पर्श्चार में से जो जो है अब आस और शुक्ले है वास और शुक्ले 1000 तेज में रूप में कि अध्य मुद्रहय वाईग में इस परश है तो जहां जो भी हैं पर्माणों में वो नित्य गतम नित्यम नित्य गतम उन पर्माणवादी वाय जलिय वह तैजस और वाय वी पर्माणवाद में विद्यमान जो अपाग जत्व है वो नित्य अपाग जबारेगा अर्ताद्वा कहीं पाग होगा ही नहीं इन अनित्य गतम अनित्य दो कारीबूता तेजले कारीबूता तेजे कारीबूता वायू है इनमें जो अपाकजत्व रहता है वो बदलने की संभावना रहता है इसलिए वहाँ अनित्य अपाकजत्व अर तक कभी-कभी पाक से बदलते भी हैं कारीगत जल में कारीगत तेज म और कारिगत भायों में वह पाधिक बदला होता है कारिपुदा जल में भी आप जब गरम करो तो बदलेगा ने तो गंगाजी बहरी कभी गरम धोड़ी हुए आस तब कि गरम करेंगे तब कारी बता करम हो जाता है इसलिए अमित्य पाक कारी में भी माह थी संख्याया हपने लक्षणम कुट्र चसावरत्त यह संख्या का लक्षण उद्वहां का रहती है एकत्वादि व्यवार हेतु संख्या एकत्वादि व्यवार का जो कारण है उसका नाम संख्या है सा नव द्रव्य वृत्ति और वह संख्या पूरे नव द्रव्यों में रहती है पृत्वी में जल देज वायो आकाश में एकत्व संख्या ही है अवपादि के निकत्व काल में भी एकत्व है अवपादि के निकत्व है जिशा में भी एकत्य अवपादि के निकत्व आता में अनेक है है परमाणों भी अनेक है मन परमाणों रूपा मन जो है वो भी अनेक है इसने सभी में संक्यातों विद्यमान है का है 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 हो है खीटि एक तत्व निर्णेश्च इत्थम यह जो रूपाई चतश्रिया आपने पड़ा है उस विशे में तत्व निर्णेश्प्रकार से किया जाता है कि पाकोनामा विशात या तेज़स सही हो गहां चाहिए जो प्रसिद्देश्ट परशवत तेज्णेश्प्रकार करें बाहिए जो अगनी हमनदभव करते हैं उसके पेशासे विलक्षन तेज का नाम बाल वहां गया है वहां नाना जातिय रूप का जनक है गन्द का जनक है रस का जनक है स्पर्श का भी जनक है ऐसे एक विजात्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत परिवर्थन करने में उपयोगी जो तो से ओगा रूप रस परिवर्थन करने वाले तेजस्योग के पेशा से और विलक्षन है इसी प्रकार स्परश का भी परावर्थक जो तेजस्योग है वो भी विलक्षन होता है मैंने एक दूसरे से बिल्कुल आसमब दिखाने करता तर एक ही विलक्षन से चारों काम कर देगा ऐसा नहीं कि रूप का परावर्तन के कारण अलग तेज संयोग है रस के लिए अलग है सब क्या अपना अपना अलग अलग है भले एक की द्रव में चारों काम कर रहे है लेकिन जिस विलक्षन तेज संयोग ने आम का रंग को बदला वही विलक्षन तेज संयोग ने रस को नहीं बदला तो काम दूसरे का रूप का परिवर्तन रस के परिवर्तन गंद का परिवर्तन परश का परिवर्तन इनके एक ही ग्रविम में एक काला वच्छे देने चारों काम ह तो भी उनका तेज़सेयों अलग अलग होंगे दूसर से विलक्षण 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 करने पड़ेगी या रूप का परिवर्तन हुआ है तो रूप परिवर्तक तो तेज़सेयों को मना जाएगा कहीं 2 हुए हैं परिवर्तन वह。 तो आथ के अनकुल 2 प्रकार करतेज़र सहयोग था मान लेंगे कहीं तीन का परिवर्तन तो तीन के अनुरूप जो है तीन प्रकार विलक्षनते संयोग अंदर था ऐसे मान जाना चाहिए जहां जैसा कार्यानु में यह चीज कार्यू को दिख करके आपको निश्य करना पड़ेगा कि यहां पर अमुग विलक्षनते संयोग था से कई जो हैं रुपपरावर्टन होगा इसे भी आम है ऊन देखने में हरी रहते हैं लें अंधर मेठा होगा है अबार से बिलकुल हरा रहेका कच्छा आम जैसे बीखे लेकिएगा लगिन अंदर से मीठा और पकावा होता है कि कि अलवरे परिवर्तल हूं कि एनि आ में इसतर से हने को फरों में इत्याजिय चाहएं कि अंदर सब रहना अनवा equipped इतना तीवर्गति से काम किया है पुरे को सड़ाई दिया उसने और रूप का जो तेस्वयोगति से धीमिंगति से कर रहा था बाहर से रूप तो बड़ा सुंदर लग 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 दोनों के विलक्षन तेस्वयों को अलगला मनना पड़ेगा तब ही जाके व्यवस्ता बनेगी इसे इनका कहन है जहां जैसा कारी होता है उसके अधर पर आपको अनुमान से समझना पड़ेगा यहां इसा है यहां इसा है नाशेन रूपांतर से पीता दिरुत पत्ति ही तृतिया एक वजर मना नाशेन रामेन जैसे नकार नहीं है मलिक लेना उश्म रूपा एक विजातित तेस्वयों था कहां उस त्रिनपुंज में निक्षित आम्र में त्रिनपुंज और आमक संयोग से एक विलक्षन दोन करने के द्वारा रूपांतर से पीता दिरुत पत्ति पीतादी जो रूपांतर उसको उत्पन कर दिया नतुरसा दरुत पत्ति है लो विश्ण त्येज्स नहीं चेहां ऽरसांतर को उत्पन नहीं कहि vapor सिय आमने झeg़ना हो जाओ नहीं पुरिश्यों प्लात होगिया ए तो इस तरह से अंदर तो पूरु रस्तामल रस खटा वैसे अभी भी अनुपव में आ रहा है इससे आपको मानना पड़ेगा केवल रूप को परिवर्तन के योग्य विलक्षन तेशन युग था कोचित पूरु हरित सत्वेपी रस परावर्त्ति द्रशदे और कहीं कहीं पर देखलो बाहर से हरारंग रहता है यह इन भीतर से परावर्ति रसका मिठा हो गया हो है जिए सधेब रूपर अम्लारसन आशेन इजन गह भी पर ड़ेज्टम सी पाक के वजह से पूर्वतन जो पूर्वकाल में विद्ध्यमन आम्ल रस्ता उसके नाशत द्वारा मधुल रस्त वानभव हो रहा है तस्माद रूप जनक आपक्षया रसजनको विलक्ष एवांगी कार्या रूप का जनक पाक है उसके पिशा रसजनक पाक विलक्षन मानना ही होगा और कोई रास्ता नहीं एवां गंद जनको विलक्षन एवा रूप रस अपरावर्तो भी पूर्व गंद नाशे विजात्य पाकवशाथ सुरविगंद ओपलत्य है क्योंकि देखलो गंद जनक में आइसा ही आपको विलक्षन तेसे हुमान अपड़ेगा क्योंकि ऐसा देखने को मिलता है रूप रस योद आपरावर्तों पूर्व गंद की उपवलब्दी देखने को मिल रहा है कि एवान सपर्षजनकोपी एवान सपर्षजनकोपी हम इसके लिए उक्मा गद्रिश्टान देते हैं में क्या होता है जूप और रस बदलाने ना गन तो बदल गया है आज कर ऐसे उक्मा बनाते हो सफेज ही रहता है दिए सूजी कच्छा सूजी ऐसे लगता है वो लाल प्रस्टाना थी हो सब्सक्राइब रहता है सूजी रंग भी बदलाने रसमें तो इस उची तो सूजी है नहीं गंद्र देब चौंग ठांके बना दिया और और दूर दूर सभी पता लग जयता है में हमाँ गंद्र बदल गया है तो वहां पर रूप रस के परावरति के य यही फिलक्षन टेस्हें योगनों ने बनाया यह मान्ना पड़ेगा। थे वान स्पर्श जनकों पे पाक वशार कठ्षिन परशनाशे मृदस्परशानुबवार का पाक के वज़े से परशनका नाश होने पर मृदस्परश का हो रहा है लेकिन वहां रूप रूप रस्गंद का परमानु नहीं है गूंत फैसना रूप ओंदिक जनक फैसे वेसे ऐसे शें कर लिए अतेवर संद्धियम्त परमानु नाम एक जातियत्वे अपी पाक महिमना विजाति तिरव्यांतरान बवहा इसले पार्थ्यों परमानों में एक जातियत्वे अपी एक जातियत्वे अपी एक जातियत्वे परमानों है पर्थ्यों परमानों है जो विविन प्रिकार के लड़ू होते हैं विविन प्रिकार के मिठा आया बना लेते हैं सबका परमाणों क्या है पार्थिव परमाणों है यह नहीं है फिर भी सब कर रंगल हो रहा है कि मिठामी फरक कर देते हैं लोग चीनी कम डाल दिया ज़दा डाल दिया परमाणों सब एक जाती सब्सक्रामाणु adesso हो सबीमे पार्थिवात्व सभी में समान होने पर भी पाक और महिम न पाक की महिमन है यह कहीं कुछ कहीं कुछ दिखाएं मिजाति eux रविया अंद्रान विजाति रव्यान त्रों विलक्षन द्रभ्यों काहण वह कर रहे हूं एक पृत्वी है अलग अलग बीज भूद्या आपने कि पृतिवी यह वह बीजवी पृत्य प्रमानु यह वह है पृत्वी काहिक अश्य कहुंव हो लेकिन जब कारी बनाते हैं किसी से भिंडी निकल रहा है तो किसी में लोकी निकल रहा है किसी में कुश निकल रहा है बड़ा विलक्षन कारी हुआ है है सब पार्थियों परमाणु है ना भिंडी का पीज़वी पार्थियों परमाणु उसे बना लोकी का पीज़वी पार्थियों परमाणु उसे बना हुआ है लेकिन उनमें ईश्वरी संकल से उत्पन जो संयोग विशेश था उसके कारण से उनमें जो उत्पन विलक्षन तेज संयोग नहीं ऐसे विलक्षन कारियों को पैदा कर देता है एक दूसरे से गुण भी अलग हो जाएं तो इस प्रकार से बिलक्षन पार्तिव परमानू सभी है अब सभी का शरीफ विद्य को पार्तिव परमानू से बना होगा किसका शर्क कुछ खाता प्यूंक को वड़क्त होते जाता है और कोच नंघ्यव होते जाएं कि सपुछ नहीं सब्सक्राइब सब्सक्राइब बना कि इसके स्पेशल देसी की डाल तन कि खिलाया तो है नहीं एक जैसे बन रहा है एक जैसे खिलाय जा रहा है कि रिकोई हड़ी होई जा रहा है को आती बने जा रहा है समझवणी उर्फ जा रहा है और तुसरार चित्रा भी खाता है निंद नहीं आती है पड़ा विचित्र है यह सब पाक की महिमा से समझें यह अंदर गया ना वंदर इंग विलक्षन तेज स्यूग पया करता है किसे पाणी में डालो भी चपी हो जाएगा गीर डालो भी पाणी हो जाएगा तो यह जो पाक्ती ही महिमा है और किसी चीज़ का नहीं है यह था यह गाय और सांड को देंगे गाय को घास खिलाते हो है न आवो दूद देती है सांड को घास खिला तो कहां से दूद देगी हो दिगा कि यह सांड कभी दूद गोभुक्त त्रणादी नाम आपरमानमंत भंगे त्रणारंबग परमानुशो विजाधित तैच्ये तेजस्योगात पुर्रूपादिचे तुष्ठे नाशे ताद नंत्रम दुग्धे यादृषण रूपादिकम वर्थदे तादृषण रूपरसदंद स्परश जनक त परमान भी दुग्ध दुणुकम आरभ्यदे ततह त्रणुकादि करमेण महादुग्ध आरंबहाद गौने क्या किया घास खाले त्रणादिको खालिया आप परमान परियंत अंदर में पेट में भंग हो जाएगा पीनु पाकवाद यह ना पहले पीनु पाकवाद को लिकर बोल रहे हैं परमान परियंत क्या हो जाता है अंदर में वो घास नस्ठ हो गया वुचवा के खाती के अंदर गया वो पचाती इस तरीके से कि सब परमाण अलग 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 हो गास के परमाण अलग हो गया अब केवल पार्तिव परमाणों रहा गास आरमग परमाणों नहीं रहा अब परमाण में क्या विलक्षनते संयोग लग्जे उसका पेट में थो दूद बनने लायक रूप्रस्दंस परश उत्पन हो जाएगा फिर अब परमाणुमों से जुनुक बनेगा जुनुक से त्रस्रनु चे त्रस्रनु पंचानु होते हुए विश्वत दूस जो आप देख रहे हैं उपजा हो जाएगा जो खाना खारे हैं वह अंदर जाके परमाणु परियंद नश्थ हो जाएगा इसको उपरिशतों में आना तीन भागों में बढ़ जाता है स्ठूल बागे है को माल मुत्र बृप मेन स्ठूल प्रत्वी और जल निकल जाता है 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 और जो स्ठूल अनावार शिकत तेज़ है उभी गर्मी सह होजार्वार पुस्य निकलूब और आप जानते कि उपर से कर निए जाता है जो खाया हुआ चीज में पार्थियों परमाणों है जलिये परमाणों है वाही परमाणों है यह परमाणों तक नष्ट हो जाता है अब उसमें जह स्थूल है वहर्त हो वह पार आजाएगा सुक्षनिशा और शुक्षनिशा आर शुक्षिवत्तम्धि शूक्षिषा मांसमधिरादी मांसखोनादी रुधिरादी बढ़ता है और शुक्षिवत्तम्धिसा आपके इंद्रियों के पोश्ड़icana यह परमाणों ह अब फिर वहां से शुरू हो जाते हैं दोबर काम है त्रणारमग परमान शो विजादी तेज संयोग है उत्रण के आरमग परमानों थे उनमें विजादी तेज का संयोग से क्या होता पहले पूर रूपादी चतुष्टे का नाश हो जाता है तादरन्द्रम दूखदेयाद्रिशं रूपादी कमष्टत है दूद में जिस प्रकार की रूपश्गंद स्परश्वा करता है ताध्रश रूप रजगंद सपर्श उसी क्यानुरूप रजगंद स्परचानों के चारों जनका थे गरग है जायनते उसी परमाणों में अब यह नेया तेज्छन तेज्छन परस में रूह गास किया तेज संयोग अलग, जो घास के परमाण पर नस्ठ हुआ, उसके दूस परमाण में कायसा विलक्षन तेज संयोग घुषा, जिस से घास के आरंब गरूप रस गंधसपर्ष नस्ठ किया। दूदट्िया पहार्माद होता है तांन नहीं करताता है यह रहा है लुए sophomore लुए चिंव क्र debate नेश्ट करता है वह हनद में तो न था निश्ड करता है वंभी तुझार्मक होथ यही जीवों का अद्रश्ट है कई बार होता है ऐसे पच्चे पहला होते हैं मां का तुझ एक बार भी नहीं कि एक बार कि पार मां का दूदी सुख जाता है कि उल्टा भी ओता है अब बच्चारा ये पीने को मां गया दूदी उस जीव का अध्रिश्ट है उस जीव का अपने पुण्य पाप के वज़ें उन्माकस्तन में दूद होता नहीं कि यह उसी के चीव के कारण से पुण्य पाप के वज़ें से माकस्तन में दूद है नों पीर नहीं पाता है कि दोनों तरह की चीज़ें आप अभार में देखते हैं मनुश्यों में किसी प्रकार यहां भी समझें किसी किसी गाय में दूद कारण विलक्षन देश्ट में वह रहता है वही गाय बुढ़िया हो जाती तब यह होगा तब भी घास खा रही है अब दुगदार में विलक् निरिंद्रिया कठोपनिशन ऐसी काय हो जाती है जिसे कोई दमहीन तो दूद कहां से आरंब करेगी जितना भी घास खलालो वहाँ विलक्षन के सेव नहीं होता जिसे दूद आरंब हो जाए इसे इनका क्याना है ताजरिश रूपरसाद स्पर्श जनक आहा ते सयोगा आहा जायंत ततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततत पंचानवादी क्रम से महादुगुद परियंत वस्तु बंजाते महाद परिमानुवाला पंजातु एवं दूद आरंब के परमानु भी रेवा दधी आरभ्यते है इसी प्रेकार समझे ना वो दूद के आरंबक जो परमानु थे जब आप जामन डाल के छोड़ देते हो वो परमानु पुरिंद नश्ट हो जाएगा फैर्न परियंदन स्ट्रोने के पृत लए है जिस विलक्षन तेस्यों ने परमाहcular प्रयंद में विद्धिमानु प्रश्गंस पर्श्क कीया वाह दो इसट तरके निवर्तों जाता हैं ए पिर ड़ी के आरमग प्रश्गंसपरश क कि अनुकूल एक मिलक्षन तेस्त योगुस परमाणों में हो जाएगा और वो वहाँ पर दधी के अनुकूल रूप रजगंस पर सोत्पन करेगा तद पर स्चाथ ग्रणुद बनेगा त्रिसरन क्रम से महा दही बन जाएगा पाक महिमना दध्यारंब गई रेव परमाण भेर नवनीत अधिकमिती दिकूल इसी पाक की महिमासे उसी दही से आप मक्षन निकालते हो मक्षन से घी बनाते हो घी से मालपुडा बना लेते हो सारा क्रम से बनते जाता है सारे प्रक्रिया यह यह पाक की महिमा से एक से एक से दूसरा दूसरा से तीसरा विलक्षन कारियों को आप देखते हैं संख्या पर निया बुद्री नहीं है संख्या परियमान प्रुत्यक्तु संयव विभाग इनमें कहीं भी नहीं है अभिभागम्रम्र्च्ष्ण फ़हां जा शोड़ना hace 20 workforce एकत्वधनी परार्थ पर यंता एक नित्यम situation नित्य-, अनित्यम धित्तवाजिकंदुदू द्वी आगे छप गया है इउ द्वी को इदर चिन लगा शर्वत्र से पर द्या गया है घित्तवालिंगयतों सर्वत्र निध्य करीड़ी वार कारणी भूदा गुण विशुक्ष का सन्ख्या इमें ये वार रहे तो का देंगे गटा जमती हो जाएगा इसलिए एकत्वाजि विशिशन देना जरूरी है संख्या के अवदी होती है या नहीं इस आशंगा पर दोश लोग दे रहे देखिए एकम दशप्षतंचेव सहस्रम्मयुतंतथा लक्षण्चन्यूतंचेव ओटिर अर्बुदमेवचा विरंदंखर्वो निखर्वच्चा शंका पदमस्च सागरह अंत्यम्मध्यंपरार्धंच दशवृद्यायताक्रमं यहां जो लोख में हिंदी में विवार होता है और यहां में बहुत फरक्त पहले तो ठीके देखिए एक दस सव हजार दस हजार अयूतंच लक्षम मनें एक लाख नियूतंच दस लाख कोटी मनें करोड़ दस करोड़ को अरभूद कर दिया अरभूद कर दिया लेन आप सव करोड़ को अरभू बोलते हिंदी में हिंदी में सव करोड़ का नाम अरभ बोलता है लेन यहां दस करोड़ को अरभूदम एवचर अरभूदम कर दिया दस गुणा दस गुणा बढ़ाना आया आपने गर दक ये बाद रबुदंगे गया इसका मितलाव क्या है 10 करोडन है 100 करोड का नाम इनने पदल दीया सू करोड WiFi को शंक कहेंगे सो निखर का नामी पद्मौ के तेरा सुनिग मढड़ाते जो तो पता लगेगा चौधान सुनिगता है सागरह में के नहीं कि शुनिग बढ़ाते जाना है एक पिर दस फिर ऑजागर एक लाक हैं आप ये जो सागरह आया है सबसे बड़ा संग्या हमारे यहां वही है दशेवर्ध्याय थाक्रम इसके अलावा यह भार में हम लोग प्रयोग करते हैं जो संग्या वाचक शब्द है अंत्यम अथिम प्राभ्शन संग्या हमहते जिसमें यह दशेवर्धी नहीं हिएं जशेवर्धी संग्या वाचक the गश्वद्ध्याsst स्व PCR वयांे। को हैंन्ति ओर श्वयां पाल satu को अन्ति ओरANS प्रतक शंख्या के व्यार होता है अंत्यत्व मक्यत्व संख्या करते प्रार्ध। संता एकत वादी परार परियंता कहा धा है झाल झया ओल नसल्च्पर जो संक्याओं कायो कि विन के लिए परधे बिंद्य इने शी on नित्यू लें घंगारे लाओ इसमें औरम दोनों प्रताय मिलेगा नित्य घंग नित्य और अनित्य घतर अनित्य हुआ करेगा लें दित्वाजी कम तो जित्वाजी जो होते हैं वो सर्वत्न अनित्य मेव सदाई अनित्य किसापेशे न अपेश्या पृतिचन्य, जित्व जो संक्या है वो अपेच्छा पुतिचन्य है अब कितने लोग है इस प्रष्ट का जवाब आप अनेग प्रकार से देख सकते हैं उन्मिला करके बारा है या ने आत्व भी बोल सकते हैं नहीं नहीं जहीं बारा नहीं है छे तो सफेद वस्तर वाले ब्रमचारी चार लाल वस्तर वाले फिर दो ग्रस थी अब ऐसे बना बताना तो है तो बता रहें यह तो अपिक्षा करता है इसको आगे आएगा दित्व के निर्णे यानी आएगो मुपतावली में लिया है मित तत्व जातविश मांते है कियंकि यही जित्त्व संक्या का ज्ञान हो जाए कैसे उत्वन होता है यह इसे नश्द होता है यह वाक कैंसे आ जाता है कि तो बैट तुन तुन ह्म üzट प्क अ होता है इसके लिए नियाय और वैशेशिक दर्शन वालों को ग्यान को ग्यान को ग्यान जो है तीनी शन तक होता है उत्पतिक्षण सितिक्षण नाशक्षण तीनिक्षण होता है इन ऐसा तिन जन मानोगे तो जित ज्यान होगा है नहीं दुनिया में किजी वोगी तो बहुत हो गया वन्याय कहां तो इसलिए उनको क्या करना पड़ता है कैसे क्यों ऐसा आप पहले आयम एक आहां आयम एक आहां आयम एक आहां तरह एक में देखा दो वस्ता फिर दूसरे में आपने आयम एक आहां देखा ठीक अब उसके बाल भौव मिलित्वा एक ज्यान होगा ठीक अब देखे एक ज्यान हुआ दो तीन हो गया अभी तुद्पन होगा नहीं है यह दोनों मिलके पहला अक्षान में आयम एक ज्यान होगी दूसरे में दूसरे में थीक फिर तीसा क लुम्हां krij खतम हो गया अधिति ग्यान कैसा पढ़ा हुगा और आये नहीं आया मेंका प्रादा वाला कतम यहां त्यांते अब इसनों को क्या काना पड़ेगा जब तक दित्तत उत्तन नहीं होता जाती जिप्टत का कारण है तब तक जिन्दा रहेगा मानना पड़ेगा यह तीसरे चन नष्ट नहीं होगा इसको उत्पन करने के बाले नस्थ जाए इसे लिए जित्त्वारी संख्यावत्त पत्ती के प्रती पर्थमत ज्यान को चनत्त्रय अवस्था नांते स्थाई मानना पड़ेगा और त्रसवत्त गया होता है शन द्वेस्था यह तीसरा छन नस्थ होता सार बाग सब ग्यान लेकिन जित्त्वारी संख्या के ज्यान के विशें में पहला जो ज्यान वाए में कहा उसको दुद्धत्त्त्य परियंत स्थिति बान पड़ेगी इसे लिए एक दो तीन चाहर इसकी सिति मानेंगे तब चौतर चाहर में इसको पहला करके इंदा स्कूता है मानों गया तभी तुट्ट्टू का ज्याना को पाएगा ने तो जित्टों में ज्यान भी किसरों पहला नहीं हो सकता और आप लों कि नहीं बच्पन से ज्यान भी आहे तो यह मौक्ष नहीं हुआ वह इसकी करते हैं तुट्त्यक्त समीक ज्यान होजाया तुसके मोख्ष हो जाया कि ग्यान की स्थिटी लएहर जैसा होता है न मन की वृति ग्यान जो होता है आयमे neighborhood पैदा हुआ फिर उसका स्थिटी जब और आ था तबुसरा मीए क्षिप्ँदा हुआ फिर इस दोनों मिल करके होना है उससे दोनों मिलना मिला करके एक दृष्टी कर रहे हैं इतने में पहला वाला नश्टी हो जाता है तो दृत्त ज्यान ही पैदा नहीं होता तब तक इस आयमे का पहला ज्यान की स्थितिय माननी ही पड़ेगी इसलिए यहाइक अप्रबाद है दृत्ताज संग्यान में ही प्रथम अज्यान को तिरीम चन अवस्थाई मानते हैं बाकिसाथ जगह दुख चना अवस्ता है दोई चन रहते हैं जाएंगा तग ज्यान हुआ प्रथम चन में दूसरे ब्रक्षान में जिस्तिती है तरशे चन में अगड़ ज्यान समावत है जो रुतनी उसकी आएंगे दूसरे ब्रक्षान में संस्कार डाल देता है काम चाहिए तो यह भी लक्षानता है जित्तु के ज्यान के पृति तो इसने उन्हें ने कहां कि जो जित्वादिये सर्वत्र भले अनित्य है यह उस्पत्ति के उत्पत्तिकृत विशेशता को ध्या चाहिए परिमान से किम लक्षन के चत से भेदा हा परिमान के क्या लक्षन है और उसकी कितने प्रकार के भेदे मान विवहार असाधारन कारणं परिमानं परिणाम हो गया है परिमानं बनाव उसको गलत चपा है परिमानं होना जैए परिणाम चपा मान व्यवार असाधन कारणं, परिमानम मानम ने लंबा, च險वडा, उंचा, मोटा, भारिपन, सबी प्रकार के नाप के नाप का व्यवार के असाधन कारण का नाम, परिमान है ऊकार रहता है नवादर व्यापुत्त्तु व्यापुत्तु वो भी परिमाने तक चतुर विदम अनु महत दिर्गं रस्वन्चेती अर्वाविचार प्रगार अनु परिमान, महत परिमान, दिर्ग परिमान, रस्वन्चार इनु में और जोडेंगे परमध्य सब जोड़ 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 जोश्ती और प्रभेव पहला कर सब प्रीमाहराश्व मद्यमाहराश्व, इस तर से आप सभी में जोड़के समझ सकते हैं बटिका में दिया हुआ है, कहा क्या आता है वोगी देख लेंगे कि इसमें भी संवान था सब्सुंद सब्सक्राट्व करने हैं Dogam इसे नित्य भी होते हैं और अनिम में अनित्य भी होते हैं कि नित्य गत्र नित्य कनि एनल करतें उपयों प्रेकर का संख्याजन्य परिमाड़ाजन्य Васद mi ऍभी विदंशा परिमाड़ जैसे चावलते हैं आछ डालते जाओ कि जितना घिन सकते हैं डाल सकते नहीं इतना चावल उत्वेट की कवेज अलों होता है दाल वगेरा जोड़े जा रहे हैं तेल वगेरा वाला लग दाना नहीं है धारा है वो कि इसलिन करें संक्या जंदी मानना पड़ेगा काहीं परिमान जंद्ड事य मानना पड़ेगा कंई प्रच्य जंद्नी मानना पड़ेगा जीसे रूह प्रचेश नियुक्त परिमान को प्राप्त हो गया था उतना ही किलो वजन तो बढ़ा नहीं लेहा उसका अपने फैला दिया तोरुभी जो एतना लंबाद दीक रहे महत परिमान को प्राप्त हो गया उसको दवाद आदेskyoka दो फिर गया परिमबर्णी मंषे लोके प्रचेश निय्प्रणी संख्य जन्न परिमान परिमान और प्रचेश्न नी परिमान त्द राः आध्यम परमाणु दित्तु जन्य ऐम दुनुके पहला वला समेचे Impare अभूनुक में संख्या क्रज screens न दू परमाणु मिला दो परमाणु मिलै गया इसका नाम दुनुक है दुनुक है अभूब अणु ववब अनु अस्निन इति ज्रणुकाम। दो अनू जिस एक में आ गया। अर इति संख्या से कत्में आ गया नू दो परमानों के परमानों के जित संख्या को मिलाग करके एक ज्रणुकम ने बना लिया। ज्वव अनू यस्मिन यास्मिन इति ज्रणुकाम। इस एक त्रस्रेणु में भी तृत संख्या करत संख्या जनी परमाने। वहाँ पर क्या हो रहा है त्रस्रेणु में तीन ज्रणुक लेगी आपने। है ना तीनों त्रिणुक मिलकर रखे एक हो गया त्रस्रेणु त्रिणुक है यह नी। त्रिणी द्वेणु पानी अस्मिन इति रेणुकाम। 3 है त्र त्रिणुक जिसमें उसों हम्हिगा किया त्रस्रेणु त्रंुक त्रिणुक त्रितु संख्या जनुझे त्रणुक जितियम अब परिवाण Ride Channel क्या है है जळां बड़े जठा बंते तने पहले है ऑ ACL धश्म पर संध DC कभा बना लेंगे यह है आंश्म Exp partnered मैं वो पहले स्वारे ऊणिधेदों दूसरी आज्वें वाले साङिए जोड देılar फिर ऊपर वाले तो बोढन से हैं उत्व खुब्र होते हैं और दे जोड़ दिया जाता है उन टुकडों के परिमान के अधीन है, वो घट के परिमान, है या नि, जैसे कपडों को भी टुकडों में काट देता है टेलर, आउ जैसे साइस काटा है उसी साथ से तो शर्ट बनेगा आप गा, है या नि, तो उन टुकडों के परिमान के अधीन है, उस आपके जब बना हु परिमान जन्य स्थाड़ों में समझना परिमान किरतियं तूल आवले वह जन्यं तूले इती तूल का वाई वह उनसे जन्य होता है तूल में रुई में यह विशेष्था अब आये प्रथक्त सिक्किम लख चनं यह पदगरति में विजाना है तू देखलो उसमें जो बोल रहा है ना चत्रविधम अपी परा और मध्य वेदेन दीविधम ततर परम अनु रस्वत्वे देखो अनु रस्व के साथ दोनु जोड़ दिया परम अनु है परमरहस्व है ऐसा कौन है परमानु में और मन का परिमानु मन का साइस कितना है परम अनु और परमरहस्व है परम अनु और परमरहस्व परिमानु किसका मन का परिमान और परमानु का परिमान भी परमानु का परिमानु का परिमानु के नहा नाम ही रख देए इसले पार पारिमांदल्य का मतल्य पित्र ये परमानु और परमरस्व परमानु और परमरस्व का नामी परमानु और मनु में मध्यम अनु और अध्यम रस्व परवार के अंदर यह विएगल परिमानु और परमाहत्व और परमाहत्य और परमदीरग ये। आकाशाली व्यापक पदार्त्व परमा महत्त्व और परमधीर्व यह कहां है आकाशाली विभू पदार्त्व मेरे गगनादव और मध्यम महत्त्व और मध्यम धीर्ग यह गटागी सारा संसार में संसारी पदार्त्व गटागी कारिये गटागी कारियों में और एतन मोगतिकाद एतन मोगतिक मनुविती व्यभारस्य अवक्रिष्ट महत्त्व आशरत्वाद गवणत्म बुद्ध्यम अवसे ये छोटा इससे वो बड़ा ऐसा जो व्यवार होता है वो व्यवारी सब गवण व्यवार है उनके लिए अलग नाम देख करके व्यवार करने कोई जुरुत नहीं परिमानों के एक प्रभेज और नया बनादू नया नाम करण करदू ऐसा कोई जुरुत नहीं और यह यह मेवर केटनाज वेजनम थास वं इत्यत्या पी निकृष्ट दीर गत्वाद गौनत्तं वहां भी व्यवारी समझ्ञ लें केटनाज ऊंब, वेजनमeres लेजिए, बेड़ा पंखा उसे छोटा पंखा छोटा है पंखे के पाइचा से यह पंखा छोटा है आपने पंखे नहीं कि पहले जमाने में जो होते थे बड़े बड़े पंखे देखा हैं एक आप मिले के चलना मुश्किल होता है इतना बड़ा होता है अपले कि मैं ओपर टांग देते तो सबस्क्राइब जो रोषानदान होता ते ना वा रोषान जान कर दो अधर रोषानदान से रसी नीचे उदर बाहर जाता है वरेंडे में जो नो कर लोग होते थे वो रसी नीचे पंखे रोषान दरहुआ हो चलता था और सेटिव इसे पं कि कि याचय के उसकी अप sexual के दाला है माला जो लड़की का जातीऊ होगा ओपन्खान मुष्किल से लगाने में법 अब आई वेको पंगत में लगाना पूडता हवा हम नहीं लाया तो बेकार आदमी है हमेरा स्वागती नहीं कि जितना बड़े खिला उसको कुछ भी करो यदि यह सवर वाले ना पराग पंखा नहीं चलाया कहेंगे तो बेकार लोग संस्कार हे नहीं इसूद्र है ब्राहमन प्रामनें परिपाठी बड़ा पंखा चाहिए अब कुछरे उसे नहीं पुद्धा कहां चलाएगा तो कण्यादा नेरवर्दी बुद्धा हो कहां से चला पाएगा वह ले करके गुमता है के वली में करते चलता है हवा तो चलते ही नहीं हुए पित्रा भारी होता है पुद्धिन केत्रों से वी तो बड़ा है बहुत तो कुछरे उसके सामें ये तो साथ्पेक्ष्वेभारों के लिए मुख्य गोण भेद कर सकते हो आप इसले वान अलग अलग परिमानों का नाम करन करना वुचितो नहीं है पृत्यक्ष्वेभारों के लिए प्रत्यक्ष्वेभारों के लिए अलग अलग है इस प्रकार का जो विवार हुआ उस सभार के प्रत्यसान कारन गूता गुण का नाम प्रत्यक्ष्वेभारों क्मार अलग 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 चीज है उत्यक्ष्वेभार सीयोग के लिए मन्लिक रहते हैं आ सभी द्रव्यों में प्रतक द्राम का गुण रहता है कि संयुक्त वार है तो हो संयोग है सर्वद्रव्यृति है यह सब विष्ट है इनको क्या कहते हैं विष्ट दो दो में रहने वाले कि प्रतक तो एक में नहीं अजया सकता है यह मउव प्रतक फर्थक है उनको की कुछ रहे है वह दौनों पते हैं जुए धृस्ट गुण क्या का जाता एं दो में रहने वाले दृस्ट गुण के परीमान जित्वादी है संक्या है परिमान जितने भी है ज़ैंकाती का परिमान फे प्रुत्तवी अनेक में रहता है एक में हो नहीं सकता है, संयोग है इचक क्ynen एक में हो संयोग है दो में रहने वाले गुल यह भी सभीध रख्यों में रहाता है लेकिन इनमेन अंतर थोड़ा समझ। सर टो विष्टवते हुए कुछ तो व्याप्पी वर्त वोते हैं कुंच अल्यां सइयोग अल्याख है उब यह है अभ यहां जहां च्छूँ रहा है दो अंगूलियां वहीं सान्गे ना इधर नीचे ईउफ्पर कहीं नहीं इसे सईयोग क्या करते हैं मैं इस साइड में सव्योग नहीं उपर में सव्योग नहीं है जहां चूर है ऑ होई पर सजोग होगा अनियंतर सजोग नहीं हो यह बोलड लेखनी इसे है अग्जा छूरे हैं वहीं पर सयोग है बाकी लेकरीम में बोरड़का सयोग नहीं है इनको आव व्याप्य वृतिक है नहीं प्रृतक तो है सनी आप तो अलग-अलग इमो प्रृतक विवार किया और प्रृतक तो कहां रहे गई कोई नहीं कि चम्रे में कही है खिसा जेख हो तो सयोग व्याप्यवर्ति संख्या और प्रृत को तो आंगोली में फूरा रहे गांग घार की सबकरी में गईए और जो नहीं हो थो दुश्छ क होते हुए और देशावच्चन संड अधुएं नाश्वर्भी भाग हुआ लिए जी जी dicht थेश्योग ता उसी में भी भाग है कि जी दोंब कामाया आनुमान घंड में इसलिए बोल रहा हूं थाओँ पूछांगा तोता है अब याशीव घृतिया होता है कपचौिक आया है ना कपचौका आता है पूर पक्षे व्यात्ती में आव याशी요 विए विष्ठति नुदम अब Powersie संयोग नाश को गुणों विभागा हैं। विभाग से किम लक्षन हैं। संयोग नाश को गुणों विभागा। संयोग का नाश किया जाता है जिससे ऐसे गुण विशेष का नाम विभाग। संयोग नाश कत्त विशेष्ट गुणत वत्तम विभाग से लक्षा। संयोग नाशकत्त विशेष्ट गुणत्वत्तवं विभाग से लगछा। विशेषन मात्र पादाने क्रियाया आपी संयोग नाशकत्त वात्तत्त विशेषन मात्र लेलो संयोग नाशकत्त विशेषन है और गुणत्त विशेष्ट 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 विशेष् प्रस्तिवी का सयोकनाशनी उत्पता। उठना पड़ेगा न? उठोगे तप तु समन्न टूटेगा इन्हें। इसे क्रिया भी क्या है सहयो कना चे उसने आती व्यापति होगा तत्र आती व्यापति ततवारनाय गुनत तमीदी विशेश उपादानं ये विशेश उपादन ग्रान करना बड़ा